मा और सास में अंतर कुछ नहीं, रोते हुए संसार में आई, तब मा ने गोद में उठाया, रोते हुए ससुराल गई, तब सास ने गले से लगाया, मा ने जीवन दिया, तो सास ने जीवन साथ ही दिया, मा ने चलना बैठना सिखाया, तो सास ने समाज में उठना बैठना सिखाया, मा ने घर के काम सिखाये, तो सास ने घर चलाना सिखाया, मा ने कोमल कले की तरह समाला, तो सास ने विसाल विक्ष जैसा बनाया, मा ने सुख में जीना सिखाया तो सास ने दुख में भी जीना सिखाया मा इश्वर के समान है तो सास गुरू के समान है